Buri Buri zaemon के एडवेंचर्स में गॉब्लिन की कहानी।
हैरी, क्या आपको यकीन है ये ठीक रहेगा? आपको लगता है आपको इस शहर में काम मिल जाएगा?
अरे चिंता मत करो, मैं कुछ ना कुछ कर लूंगा। मुझे तलवार चलाना बहुत अच्छे से आता है और मेरी पर्सनालिटी भी बहुत अच्छी है, इसलिए मुझे कोई ना कोई काम तो जरूर मिल जाएगा।
अच्छा, तो फिर आपको काम से क्यों निकाला गया?
अगर तुम अपने पापा से ऐसे बात करोगे तो उन्हें बुरा लगेगा।
तुम्हें यकीन है तुम्हें काम मिल जाएगा?
<laughs> मैं तलवार बहुत अच्छी चलाता हूँ, मेरी पर्सनालिटी अच्छी है, मैं देखने में भी बहुत अच्छा हूँ। आखिर मुझे कोई काम क्यों नहीं देना चाहेगा, बताओ मुझे। <laughs>
अगर मेरे बस में होता तो मैं इस आदमी को काम पर जरूर रख लेती।
बड़ी मेहरबानी।
मेरी भी यही सोच है।
तुम तो चुप ही रहो शिनचैन।
माफी चाहती हूँ इंतजार करवाने के लिए।
राइस बॉल्स देखकर इतना खुश हो गया।
क्यों ना हो, वो एक बच्चा ही तो है।
आप कितनी अच्छी हैं। पता है, मेरी मॉम मुझे बिल्कुल भी राइस बॉल्स खाने को नहीं देती है।
अभी अभी तुमने क्या कहा? तुम कभी नहीं सुधरने वाले।
अरे ये क्या चीज है?
अरे ये कितना डरावना लगता है।
जहाँ तक मुझे लगता है गॉब्लिन गेरो गेरो का असिस्टेंट गॉब्लिन इताची है, पर ये यहाँ
गॉब्लिन गेरो गेरो?
क्या उसका असिस्टेंट गॉब्लिन इताची?
ओहो, goblin Italian man.
Italian नहीं, इताची। इताची। इटालियन मैन का मतलब होगा एक आदमी जो इटली में रहता हो, समझ गए?
और महिला को क्या कहेंगे?
इटली में रहने वाली एक सुंदर महिला।
कितनी बार कहा है दिन में सपने मत लिया कीजिए। अच्छा ये बताओ, ये गॉब्लिन गेरो गेरो है कौन?
जी मैं बताती हूँ। ये लड़कियों को किडनैप करता है और फिर उन्हें अपना नौकर बनाकर रखता है।
ये आप क्या कह रही हैं?
आप क्या खाएंगे मालिक?
मैंने अपना गार्डन साफ कर दिया।
कितना बुरा काम करता है वो।
तुम क्या बोल रही हो? वो लड़कियों को किडनैप करता है। अब मेरा क्या होगा? वो तो मुझे किडनैप कर लेगा ना। हैरी, तुम्हें मेरी रक्षा करनी होगी।
गॉब्लिन इताची आ रहा है, हो सकता है वो तुम पर हमला करे, बचकर रहना।
अगर ये गॉब्लिन है तो फिर हम कर भी क्या सकते हैं?
अब इतना डरने की क्या जरूरत है? अब बहुत देर हो चुकी है, मैं इसे लेकर ही जाऊंगा। अब तुम्हें इस बात का दुख होगा कि जब तुम्हारे पास मौका था तुम भागे क्यों नहीं।
मैं इस लड़की को साथ ले जाऊंगा।
हाँ, हम लोगों को सचमुच बहुत दुख हो रहा है।
मैं इस लड़की को यहाँ नहीं छोड़ूंगा। मैं इसे अपने मालिक गॉब्लिन गैरो गैरो के पास लेके जाऊंगा। उस लड़की को जो वहां पर खड़ी है।
नहीं, बचाओ बचाओ। नहीं नहीं प्लीज।
इस लड़की को
प्लीज, मुझे नहीं।
आपको नहीं, उस लड़की को। आंटी जी।
क्या कहा? आंटी? मैं तुम्हें आंटी दिखती हूँ? हैरी, आप इस बुरे गॉब्लिन से कुछ कहते क्यों नहीं?
अभी कहता हूँ। मेरी बात का जवाब दो। क्या तुम्हें यह बात सबके सामने कहनी जरूरी थी?
तुम दोनों बहुत बुरे हो।
मुझे गुस्सा मत दिलाओ।
हैरी, नहीं।
अरे ये क्या, मैं इतना छोटा कैसे हो गया? शिनचैन क्या कर रहे हो? मत करो शिनचैन।
मुझे ये बच्चा कुछ ज्यादा ही जिद्दी लगता है। खैर, मुझे इन सब बातों से क्या लेना देना। मैं इस लड़की को अपने साथ लेके जा रहा हूँ।
ए, रुको, हैरी को पहले जैसा कर दो, तुम ऐसे नहीं जा सकते।
ओ मित्सी,
मेरी तो आंखें ही भर आई।
देखो मेरे पाँव छोड़ो, मुझे आपकी कोई जरूरत नहीं है आंटी जी, समझ गई तुम?
तब से क्या आंटी आंटी लगा रखा है? अब बस बहुत हो गया, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, मैं तुम्हारे साथ जाऊंगी।
लगता है मेरी फिक्र से ज्यादा मित्सी को वहां जाने की जल्दी है।
उसे बचा लो, कोई भी जाकर उसे वापस ला दो प्लीज।
ओहो,
क्या आप उस लड़की के पापा हैं?
नहीं, मैं उसका पति हूँ। देखो मेरी उम्र थोड़ी सी ज्यादा है, लेकिन मैं उसका पति हूँ, समझ गए? जानते हो, जब भी मैं आंखें बंद करता हूँ मुझे चारों तरफ उसका चेहरा ही नजर आता है।
और मुझे आंखें बंद करने पर अपनी और शिनचैन की पिटाई ही दिखाई देती है।
हैरी, शिनचैन, अगर तुम मुझे बचाने नहीं आए तो तुम दोनों की खैर नहीं, समझे?
एक तो खुद आ गई हो, दूसरों को भी बुला रही हो।
ये क्या है? क्या तुम गॉब्लिन पिगमैन हो?
ये क्या बकवास कर रहे हो? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ऐसा मुझे बोलने की? मैं हूँ बुरे बुरे जो सबका रेस्क्यू करता है और उनके साथ रहता है।
वही हीरो जो लोगों की मदद करता है। प्लीज मेरी मदद करो, मेरी वाइफ को गॉब्लिन गैरो गैरो की चुंगल से बचा लो प्लीज।
पैसे दोगे?
क्या मुझे तुम्हें पैसे देने होंगे?
मैं किसी भी काम के लिए पैसे लेता हूँ, समझे?
वाइफ की लाइफ बचानी है तो पैसे देने होंगे।
लगता है ये ज्यादा पैसे खर्च नहीं करना चाहता।
क्या कहा? जो पैसे नहीं देता मैं उसके लिए काम नहीं करता। मुझे ऐसे लोगों से बहुत नफरत है।
वो हमें देखकर ऐसा हो गया है।
ये तो मेरे काम के कपड़े हैं। वैसे मैं अपने देश का राजा हूँ, समझे?
राजा?
राजा?
एक बार जब गैरो गैरो अपने आदमियों के साथ लड़कियों को किडनैप करने आया था तो उसने मुझे अपनी इविल शक्तियों से ऐसा बना दिया। मैंने उसके साथ बहुत लड़ाई की, लेकिन मैं इस जादू की छड़ी में फंस गया। यही मेरी कहानी है। मुझे पहले जैसा बनने के लिए उन्हें हराना ही होगा, मगर इस बार मुझे तुम्हारी जरूरत पड़ेगी। क्या तुम मेरी मदद करोगे? बताओ। हो सकता है हमारे मिलने की वजह यही हो।
मैं तुमसे विनती करता हूँ, मेरी वाइफ को बचा लो प्लीज।
तुम बार बार बीच में क्यों आते हो? चलो चले उस गोब्लिन को हराने।
अरे क्या हुआ Buri Buri zaemon?
दरअसल मैं 3 घंटों से ज्यादा काम नहीं कर सकता हूँ, इसलिए मैं चलता हूँ।
ये आदमी मुझे किसी काम का नहीं लगता है शिनचैन। शिनचैन रुकना मत, चलते रहो।
ओके।
अरे ये कौन है?
ये मेरे बेचारे डैड हैं।
बेचारे बोलने की क्या जरूरत थी?
डैड होने के लिए ये ज्यादा छोटे नहीं है।
मैं हमेशा से ऐसा नहीं था। मुझ पर उस बुरे गॉब्लिन ने हमला करके मुझे ऐसा बना दिया, पर मैंने हार नहीं मानी और उसका मुकाबला किया।
डैड ने पूरी जाबाजी के साथ 1 सेकंड तक लड़ाई की, फिर उनका ये हाल हो गया है ना डैड?
शिनचैन अपने डैड के बारे में कोई ऐसे बात करता है क्या? ये सही कह रहे हैं, पर जरूरी बात यह है कि एक लड़की को ऐसे अकेले नहीं घूमना चाहिए, ये सेफ नहीं होता। चलिए मैं आपको घर छोड़ आता हूँ।
मैंने कहा ना आप मेरी चिंता मत कीजिए, वो गॉब्लिन सोल्जर्स किसी काम के नहीं हैं। मैं उन सबको आसानी से हरा सकती हूँ। मैं यहाँ की कमांडो फोर्स की कैप्टन हूँ।
ओहो,
माफ कीजिए, क्या आप भी उस गॉब्लिन को हराना चाहती हैं?
वैसे हमारे पास उनकी सारी किडनैपिंग की डिटेल्स आ गई हैं और उनकी तलाश जारी है।
तुम्हें क्या लगता है उसे पकड़ना इतना आसान है?
ये कौन बोला?
तुम्हारी जानकारी के लिए बता दूं कि मैं बहुत ताकतवर हूं। मैं खुद तूफान बना सकता हूं। लोग मुझसे डरते हैं। मेरा नाम विंड गॉब्लिन है।
गॉब्लिन जो तूफान बना सकता है।
गॉब्लिन जिसका पेट खराब रहता है।
तुम चुप रहो।
तुम्हारी हालत कैसी हो गई है?
तुम्हारी शक्ल ही इतनी फनी है।
ये लो मेरा हाई स्पीड विंड अटैक।
ऐसे तो हम उसके करीब नहीं पहुंच पाएंगे।
क्या कुछ लोग मेरे महल में घुसने की कोशिश कर रहे हैं?
हाँ, आपने सही कहा, लेकिन अभी विंड गोब्लिन उन पर जोरदार हमला कर रहा है। <laughs>
शिनचैन, कस के पकड़ के रखना, छोड़ना मत।
ठीक है।
तुमने ये मुझे क्या पकड़ रखा है? तुम कुछ करते क्यों नहीं?
शिनचैन।
अच्छा याद आया।
बुरी बुरी आ गया, बताओ किसको रेस्क्यू करना है?
रेस्क्यू हीरो, क्या ये सच में काम करता है?
मुझे कम मत समझना, अगर दोबारा शक किया तो मैं अपनी फीस बढ़ा दूंगा।
अच्छा ठीक है।
कितने कमजोर और फनी लोग हैं।
लगता है मुझे कुछ करना होगा।
तुम क्या कर रही हो?
तुम जब देखो शिकायत करते रहते हो, कुछ करते क्यों नहीं हो बोलो?
शिनचैन, क्या तुम्हारे दिमाग में कोई प्लान है?
बहुत हिम्मत वाले बच्चे हो।
अच्छा तो उसे ये करना था। ये क्या?
अरे ये तो बिजली से चल रहा था शिनचैन, अब सब कुछ ठीक है। ये नकली गॉब्लिन था, मैंने इसका प्लग निकाल दिया है।
सच्चाई और हिम्मत की हमेशा जीत होती है।
वैसे हमने इतना भी महान काम नहीं किया है।
देखा, मेरी तरकीब काम आ गई।
ऐसा कैसे? तुम तो गायब ही हो गए थे ना।
चलो मेरी फीस निकालो, 20 लाख रुपए।
मगर तुमने तो कुछ भी नहीं किया था।
ये तो मुश्किल हो गई।
अब हमें क्या करना चाहिए मास्टर?
परेशान होने की जरूरत नहीं, अभी हमारे पास बहुत कुछ बाकी है। <laughs>
क्या ये सच है? तुम्हारी मम्मा को भी वो इविल गॉब्लिन उठा के ले गया?
आपको देखकर मुझे अपनी मॉम की याद आती है।
क्या सच में?
मेरी मॉम की तरह आपके सॉक्स भी गंदे हैं।
ओह, तुम चुप रहो।
हमें यहाँ से फौरन चलना चाहिए, वरना वो गॉब्लिन हमें यहाँ ढूंढ सकता है।
हमने तुम्हें ढूंढ लिया। मैं इस तालाब में रहता हूँ। लोग मुझे हजार चेहरे वाला पॉन्ड गॉब्लिन कहते हैं।
हजार चेहरे वाला पॉन्ड गॉब्लिन? अब क्या करें?
दिमाग का इस्तेमाल करना होगा।
चलो यहाँ से चलें।
वहीं रुक जाओ, तुम ऐसे नहीं जा सकते।
तुम्हें मेरे साथ लड़ाई करनी होगी।
तुमने तो कहा था तुम्हारे 1000 चेहरे हैं, कहाँ हैं बाकी चेहरे? बोलो।
मुझे तो सिर्फ कटोरियां नजर आ रही हैं।
वो तो बस मेरा नाम है। मेरे इस वार से बच के दिखाओ।
क्या कहा?
पैर तो सचमुच मॉम की तरह है।
अब तुम्हारी बारी है, क्या तुम तैयार हो?
मैं
अच्छा, तो एक बात बताओ, तुम्हें मुझसे डर लगता है?
ये देखो, अरे वाह कितना साफ पानी है।
नीचे उतरो।
शिनचैन, तुम्हें टॉयलेट जाने के बाद अपने हाथ यहीं धो लेने चाहिए।
कितना मजा आ रहा है।
शिनचैन, पानी का रंग बदल रहा है।
अरे ये आपको क्या हो गया?
ऐसा लगता है ये पानी उसकी जान था और उसे तुमने गंदा कर दिया।
मैं तो आपके साथ और खेलना चाहता था, कितना मजा आ रहा था।
मुझे नहीं लगता कि वो यहाँ तुमसे खेलने आया था बेटा। पता नहीं भी और कितने बेकार के गॉब्लिन बचे हैं। अरे क्या यहाँ पर कोई असली गॉब्लिन नहीं है?
हमारा ये वार भी खाली गया।
मास्टर, वो लोग बहुत ही जल्द यहाँ पर बस पहुँचने ही वाले हैं।
अगर वो यहाँ आना चाहते हैं तो आने दो, मगर बचकर वापस नहीं जा पाएंगे।
जैसी आपकी मर्जी मास्टर।
आ रहा हूँ। अरे अभी आया, रुको।
हाँ, बेल बजने पर मास्टर गैरो गैरो कितना घबरा गए। मुझे तो ऐसा लगता है कि इनका भी अंदर कोई बॉस जरूर है।
तो हम यहाँ पहुँच ही गए।
आपका स्वागत है।
ओह, हमारा स्वागत है।
हे रुको, ये तो बंद हो गया।
<laughs> आपका गॉब्लिन पैलेस में स्वागत है।
अच्छा तो तुम यहाँ हो, चलो सभी लड़कियों को वापस करो वरना मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी।
<laughs> चिंता मत करो, मैं तुम्हारा मुकाबला करने को तैयार हूँ। मैं हमारे मास्टर गॉब्लिन गैरो गैरो का वीर योद्धा हूँ। मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, समझी तुम? मुकाबले के लिए तैयार हो जाओ।
अरे मुझे माफ करना, लेकिन मैं अभी कुछ जरूरी काम कर रहा हूँ, तुम खुद ही संभाल लो।
तुमने मेरे मास्टर की बात सुनी ना, अब वो नहीं मैं लड़ूंगा।
तो ठीक है।
अरे दीदी आपको ठंड लग जाएगी।
तुमसे किसी ने पूछा?
तैयार हो जाओ। अब मेरे वार को देखो।
तो देर किस बात की?
आखिरकार हमारे सामने एक असली फाइटर ने आने की हिम्मत की है।
इसे तो कोई भी आसानी से हरा सकता है।
तो तुम वहां पे क्या कर रहे हो? यहाँ आके लड़ते क्यों नहीं?
लगता है अब तो कुछ करके दिखाना ही पड़ेगा।
हाँ।
अब आ गया है बुरी बुरी रेस्क्यू हीरो, तो तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है।
वहाँ जाकर दीदी को बचाओ बुरी बुरी जायमन।
दरअसल मैं इसे हरा नहीं सकता हूँ।
कम से कम कोशिश तो करो।
दोनों को ऐसा नहीं बोलना चाहिए। यहाँ आके मेरी मदद करो।
मुझे पता है मदद के बाद भी फीस नहीं दोगी।
इसमें गलत क्या है?
मगर इस बार मैं फीस लेकर ही रहूंगा, समझ गए? अगर तुम चाहती हो कि मैं तुम्हारी मदद करूं तो चलो उसमें साइन करो। इसमें लिखा है 20 लाख रुपए दोगी।
अभी इन सब चीजों के लिए टाइम नहीं है।
ये बेकार का है, इसे फूटी कौड़ी मत देना, समझ गई तुम?
क्या कहा तुमने? तुम्हें लगता है कि मैं बेकार का हूँ? तुम मुझे गुस्सा दिला रहे हो। तुम नहीं जानते मेरा गुस्सा कैसा होता है।
ये तुम किससे बोल रहे हो?
अरे मेरा ब्रश कहाँ गया? वो मैंने बड़ी मेहनत से बनाया था।
हमला!
क्या?
इताची मैन को इताची मैन बना दिया और साथ में कंडीशन सप्लाइड भी।
अरे अब अचानक इसे क्या होने लग गया है?
तुम चाहे मुझे हरा दो और उसके बाद मेरे मास्टर को भी हरा दो, फिर भी यहाँ पर कोई और।
वो क्या बोलने की कोशिश कर रहा था? यहाँ पर गेरो गेरो से भी ज्यादा कोई स्ट्रांग है।
मैं पहले जैसा हो गया।
अब इसे क्या हुआ?
बुरी बुरी जायमन भी किसी देश का राजा था, उन्हें इताची मैन ने ऐसा बना दिया। मुझे खुद इन्होंने ही बताया है।
क्या कहा? किसी देश का राजा? मुझे अपने आप को इंट्रोड्यूस कराने का मौका ही नहीं मिला। मेरा नाम मोमी जी है, मैं स्पेशल कमांडो फोर्स की कैप्टन हूँ।
अच्छा। अरे मैं तो बिल्कुल पहले जैसा हो गया।
तुम तो पहले भी ऐसे ही थे।
अरे क्या कह रही हो, मेरी शक्ल बदल चुकी है। ये देखो मेरी ठुड्डी बदल चुकी है और मेरी आईब्रोज भी।
चलो यहाँ से चलें।
इतनी भी जल्दी क्या है?
अच्छा तो तुम गेरो गेरो हो।
मिलकर अच्छा लगा।
है, मित्सी को वापस करो।
मेरी माम को वापस करो।
अगर मैं वापस ना करूं तो?
तो हम क्या कर सकते हैं?
तो फिर तुम लोग यहाँ क्या करने आए हो?
हम तुम्हें यहाँ हराने आए हैं, समझे?
बिल्कुल वैसा जैसे मैंने सोचा था।
क्या ये गेरो गेरो था?
तुम्हारा चेहरा सामने आ ही गया गामा गॉब्लिन।
चोट ठीक हो गई।
बेटा ये गामा ऑयल का कमाल है।
अब मेरे वार से बचकर दिखाओ। देखा मेरी ताकत। ओए, आया।
रुक जाओ।
हैं, तो देखा तुम लोगों ने, वो मुझसे डरकर भाग गया।
तो तुम्हें ऐसा लगता है?
हाँ आया।
अब हमारी मुलाकात गैरो गैरो से भी ज्यादा ताकतवर दुश्मन से होने वाली है। चलो चलें।
हे, मेरा जूस कहाँ है?
सच बताऊं तो मुझे भी जूस चाहिए।
मुझे भूख लगी है। खाना तैयार हो गया?
मैं इतने सारे काम एक साथ नहीं कर सकता।
अरे यहाँ पर हो क्या रहा है?
हम तो कुछ और ही समझ रहे थे।
हैरी, अरे आप दोनों यहाँ पर क्या कर रहे हैं?
मित्सी, क्या मतलब है तुम्हारा? हम तुम्हें यहाँ बचाने आए हैं।
सुनिए हैरी, एक खुशखबरी है, आपको अब नया काम ढूंढने की कोई जरूरत नहीं है।
प्लीज मेरी मदद करो। जब से ये यहाँ आई हैं कोई मेरी बात नहीं सुनता। ये सारा काम मुझसे करवाती है, कोई चीज मेरी कंट्रोल में नहीं। प्लीज मुझे इससे बचाओ, मेरी मदद करो।
ठीक है, हम मदद करेंगे, लेकिन तुम्हें हमारी शर्त माननी होगी।
मैं कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ। मुझे यहाँ और कितनी देर बैठना होगा?
चुपचाप बैठे रहो, तुम जानते नहीं हो मेरे गुस्से को।
अरे रुकिए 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 तो सही, ले रहा हूँ।
हर तरह की चोट का इलाज करते हैं।
आराम से आराम से।
ये कमाल का ऑयल है।
अरे हाँ हाँ, तुम बहुत स्मार्ट हो मित्सी, इस तरह से तुम बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं।
मतलब अब आप उदास
बिल्कुल नहीं, तुम तो बेस्ट हो।
मैं जानती हूँ।
और सब खुशी खुशी रहने लगे।
और मेरा क्या होगा बोलो?
आपका ओहो। प्यारे दोस्तों, अभी मैं जा रहा हूँ, लेकिन आपसे जल्द।